हेलो फ्रेंड्स क्या आपके हाथ पैरों में कालापन और जुरिया है क्या आपके हाथ पैर आपके उम्र से ज्यादा बड़े दिखते हैं क्या आपके फेश से बहुत ही ज्यादा डल आपका हाथ और पैर दिखता है क्या आप अपने हाथ पैर को दिखाने में सबसे सर्माते ह अगर आपका जवाब हाँ है आप बिल्कुल सही जगव पर आया है और इस रेमेडी से आपका हाथ-पैर बिल्कुल आपके चहरे जैसा साफ, सुन्दर और बेदाग हो जाएगा और आपके हाथ-पैरों से जो बुड़े लोगों के हाथ-पैरों पर जुरिया जैसे सुक्रे से होते हैं वहापके हाथ-पैरों पर बिल्कुल भी नहीं बीखिएगा तो चलिए सब्सक्राइब आप चैनल को लाइक करें अगर आपको पसंद नहीं आए तो इसे डिसलाइक करें कमेंट करें से एक शेयर करें नहीं चलिए हम अपनी वीडियो को गाइस इस रेम तोल का ग्लिसरीन है यह आप कहीं भी मेडिकल शॉप पे आसानी से मिल जाएगा इसके मार्पी 80 रुपे में है और यह सो ग्राम की क्वैनिटिटी में यह मिल जाएगा आपको गाइस ग्लिसरीन के उपयोग से हमारे हाथ पैर के जुर्या और पैचेस जैसे समस्यां दूर हो जाएंगी इसलिए हम इसमें ग्लिसरीन का उपयोग कर रहे हैं मैं यहां आधा चम्मच ग्लिसरीन कव्योग कर रही हूं आप इससे ज्यादा भी ले सकते हैं मैं इसे दो बार यूज़ करूगी अपने हाथ और पैरों पे इसलिए मैं थोड़ा यहां पर ज्यादा ले रही हूं अगर एक बार मतलब आप डेली यूज़ करना चाहे तो आप सब अपनी क्वेंटिटी कम यह ज्यादा कर सकते गाइस इसका दूसरा मेनियली क्रेंट से कोकोनेट ऑईल हमारी तुछा को पोशन देता है रेगुलर उपयोग से इससे डाग धब्बे दूर हो जाते हैं और हमारे स्किन में नमी को लॉक करता है यह एक बहुत ही बेस्ट मॉस्चराइजर का काम करता है यह सकिन से दी हाइडरेशन को दूर करता है इसकिन को हाइडरेट बनाता है इसमें हम आधा चमबच पोपनेट ओएल डाले लिए इस रेमेडी का लास्ट इंडिजियंट से आइस एलोवेरा लीव मैंने यहाँ पर फ्रेस एलोवेरा लीव ल कार्टेश को निकाल लेना इसका एलोवेरा जेल आपको निकाल के ले लेना है इसमें आंटि एजिंग एंटी ऑक्सीडेट एंटी बैक्तरियल तुक्त-र एंटी इंफीले में rice को बनाता है इसमें एलोवेरा जेल एक चमच मिलाया है, आपको इस अच्छे से मिला लेना है और अपने हैं चाहिटे तो परे अप्लाइव ने अपकर अबरेने को बिए चल्चे आपको अगले दिन अ को सबुन भी लगा ड़े गया कि इसको आपको डेली दने में ऑपको सब़ परे ओवरनाइट इसको आपके अपने हाथ पे लगे रहने हैं